Hello and welcome to our channel solo tales और आज की हमारी मूवी का नाम है द अटर्नी. इस मूवी को 1978 बुसान शहर के सत्य घटना से इंस्पायर्ड होकर बनाया गया है। कहानी की शुरुआत में सारे कैरेक्टर्स की बैक स्टोरी को अच्छे से समझाया गया है ताकि कहानी समझने में आसानी हो और यही चीज़ आपको स्लो लग सकती है, लेकिन भरोसा रखें मूवी की कहानी वाकई बहुत अच्छी है। तो चलिए शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। कहानी की शुरुआत में हम किम को देख पाते हैं कि मिस्टर ली के लॉ फर्म के अंदर आकर मिस्टर ली से ऑफिस में उनसे मिलने जाता है। ली यहाँ अपने एक कलीग के साथ बातें कर रहे थे। फिर थोड़ी देर बाद हम मिस्टर ली और किम को अकेले देख पाते हैं। किम यहाँ पर मिस्टर ली को बताता है कि मैंने जज के पोस्ट से रिजाइन कर दिया है और अब मैं अपना खुद का रियल स्टेट बिजनेस खोलना चाहता हूँ। असल में किम रियल स्टेट बिजनेस इसलिए खोलना चाह रहा था क्योंकि इस बिजनेस में काफ़ी पैसा था, साथ ही में इस बिजनेस को करने के लिए कोई कॉलेज डिग्री की भी ज़रूरत नहीं थी। इसके अलावा किसी और बिजनेस को करने के लिए किम के पास कॉलेज डिग्री की ज़रूरत पड़ती, लेकिन किम की आर्थिक स्थिति ऐसी थी कि किम को आफ्टर स्कूल ही बार एग्जाम देना पड़ा, जिसके बाद किम एक लॉयर बना और फिर जज। खैर, किम यहाँ ली को आगे कहता है, मैं आपसे कुछ पैसे उधार मांगने आया हूँ। आगे हम देख पाते हैं कि किम अपने रियल स्टेट के बिजनेस कार्ड को प्रिंट करवा लेता है, जिसके बाद किम बहुत से कोर्ट रूम और होटलों के बाहर जाकर अपने कार्ड को लोगों में बांटता है ताकि किम को कस्टमर्स मिल सके। आगे किम अपने न्यू ऑफिस में अपने कस्टमर्स के आने का वेट कर रहा था, लेकिन किम के ऑफिस में डिलीवरी मैन के अलावा कोई नहीं आता। पर तभी मिस रैन नाम की लेडी किम का कार्ड लाकर किम को दिखाते हुए कहती है, क्या आप ही real estate advocate businessman mister Kim हैं? तो किम एक्साइटमेंट में खड़ा होकर हाँ बोलता है। नेक्स्ट सीन में हम किम को मिस्टर ली की डिनर पार्टी में देख पाते हैं। इधर किम कुछ अनजान रियल स्टेट बिजनेसमैन के साथ बैठा हुआ था जो कि किम को नहीं जानते थे। इन्हीं में से बैठे कुछ बिजनेसमैन कहने लगते हैं, मैंने सुना है कि मार्केट में एक नया रियल स्टेट बिजनेसमैन आया है जो कि इस पार्टी में शामिल होने वाला है। पता है उसका नाम किम है और उस इंसान के पास तो कॉलेज की डिग्री तक नहीं है, अनपढ़ कहीं का, पता नहीं एडवोकेट कैसे बन गया। इन लोगों के इतना कहते ही मिस्टर ली इनके पास आकर इन्हें किम से इंट्रोड्यूस करवाते हैं। किम जो कि इनके साथ बैठकर इनकी ही बातें सुन रहा था, किम अपना कार्ड आगे बढ़ाते हुए कहता है, मैं ही वो अनपढ़ एडवोकेट हूँ। ऐसा बताकर किम यहाँ से निकल जाता है। फिर कुछ दिन बाद हम किम के ऑफिस में हैरी को देख पाते हैं। हैरी यहाँ पर काम मांगने आया था। हैरी देखता है कि किम के ऑफिस में बहुत से कस्टमर्स की भीड़ लगी हुई थी। इधर किम हैरी के रिज्यूमे को देखे बिना ही हैरी को काम पर रख लेता है और हैरी भी आज से ही काम पर लग जाता है।
रात को किम अपने घर में वापस आकर अपनी वाइफ को आज की कमाई देता है। आगे जब किम खाना खा रहा होता है तब किम अपनी वाइफ से कहता है, तुम पहले अपना मन मार कर कुछ भी नहीं खरीद पाती थी, लेकिन अब तुम जो चाहो वो खरीद सकती हो, क्योंकि अब मैं बहुत से पैसे कमाता हूँ। किम के इतना कहते ही किम के ऊपर वाले अपार्टमेंट से आवाज़ आने लगती है। इसे सुन किम अपनी वाइफ लीसा से कहता है, हमें एक नया घर ले लेना चाहिए। जिसके बाद नेक्स्ट डे हम किम को शिंजुकू बिल्डिंग के अपार्टमेंट नंबर टेन की बेल रिंग करता देख पाते हैं। इस घर की मालकिन मैरी जब गेट खोलती है तब किम अपना कार्ड आगे बढ़ाते हुए अंदर आने की रिक्वेस्ट करता है। मैरी के घर के अंदर आते ही किम मैरी से इस अपार्टमेंट को खरीदने की मांग करता है, जिसे सुन मैरी की पड़ोसन और मैरी बहुत भौचक्के हो जाते हैं। मैरी किम को कहती है, मैं ये अपार्टमेंट तुम्हें नहीं बेच सकती, नीचे वाला खाली अपार्टमेंट तुम खरीद लो। तो किम यहाँ मैरी से कहता है, आपके अपार्टमेंट की कीमत पाँच हज़ार डॉलर्स है, लेकिन मैं आपको पंद्रह हज़ार डॉलर्स इस अपार्टमेंट के लिए देने को तैयार हूँ। मैरी किम की बात सुन जल्दी से अपनी पड़ोसन को घर से निकाल कर किम को शरबत देते हुए कहती है, आखिर आप इसी अपार्टमेंट को खरीदना क्यों चाहते हो? तभी हम किम का एक फ्लैशबैक देख पाते हैं, जहां पर किम एक कंस्ट्रक्शन साइट में वर्कर के तौर पर काम किया करता था। किम काम खत्म होते ही आज की दिहाड़ी लेकर हॉस्पिटल के अंदर आकर रिसेप्शनिस्ट से अपनी वाइफ और बच्चे की डिलीवरी के बारे में पूछता है, जिसके बाद किम अपनी वाइफ की डिलीवरी रूम में जाता है। यहाँ पर किम की वाइफ लीसा और किम का पहला बच्चा जमीन में सो रहे थे। लीसा की मॉम किम को बाहर लाकर गेट बंद करते हुए कहती है, मैंने ऑलरेडी हॉस्पिटल का बिल दे दिया है, तो तुम पैसों की चिंता मत करना। असल में लीसा की मॉम जानती थी कि किम की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है। लीसा की मॉम के जाने के बाद किम अपने बच्चे को हाथ में लेकर बहुत खुश होता है। आगे रात में किम रोज की तरह मिस हैना के छोटे से रेस्टोरेंट में जाकर खाना खाता है। इधर मिस हैना किम से पुराने हिसाब को चुकता करने की रिक्वेस्ट करती है, जिसे सुन किम सोच में पड़ जाता है, क्योंकि किम के पास बस एक दस रुपए के बराबर का ही नोट था। इधर किम सब लोगों के जाने का इंतजार करता है और फिर जब मिस हैना भी किचन के अंदर जाती है तब किम बाहर की तरफ मुड़ता है, पर किम नोटिस करता है कि मिस हैना का बेटा शानू किम की तरफ ही देख रहा था। किम शानू की आंखों में आंखें नहीं मिला पाता और इस जगह से दूर भाग जाता है। किम यहाँ पर इतने गिल्ट में था कि उसे मिस हैना के रेस्टोरेंट का खाया हुआ खाना भी हजम नहीं होता और किम इसीलिए उल्टी कर देता है। इसी रात को किम एक बुक स्टोर के मालिक के पास जाकर अपने आखिरी बचे हुए दस रुपए, जो कि किम ने अपने बुक्स को ही बेचकर बुक स्टोर के ओनर से लिए थे, उन पैसों को वापस देकर कहता है, मुझे मेरी लॉ की बुक्स वापस चाहिए। आगे इन बुक्स को लेकर किम वापस अपने कंस्ट्रक्शन साइट में जाकर इन्हें पढ़ना शुरू कर देता है। मूवी वापस से आती है प्रेजेंट में। किम और उसकी फैमिली को हम न्यू अपार्टमेंट में शिफ्ट होता देख पाते हैं। तभी लीसा दीवार के ऊपर कुछ लिखा हुआ नोटिस करती है। किम अपने बेटे के पास आकर कहता है, तुम पढ़ सकते हो, बताओ ऊपर क्या लिखा है। किम का बेटा कहता है, इसमें नेवर गिव अप लिखा हुआ है। किम कहता है, इसे मैंने उस दिन लिखा था जिस दिन तुम पैदा हुए थे और ये घर जब बन रहा था तब मैंने इस अपार्टमेंट को बनाया था।
किम की इस बात से हम समझ पाते हैं कि ये वही अपार्टमेंट था जहां पास्ट में किम अपनी बुक को लेकर आया था और यही रीजन था कि किम ने इस अपार्टमेंट को मैरी से तीन गुना दामों में खरीदा। खैर, रात में किम मिस हैना के रेस्टोरेंट में अपने बच्चों के साथ आता है। ये रेस्टोरेंट अभी भी उतना ही छोटा था, लेकिन मिस हैना का बेटा शानू अब तक बहुत बड़ा हो चुका था। किम मिस हैना को याद दिलाता है कि मैं वही हूँ जो आपका पैसा 10-12 साल पहले ना चुकाते हुए भाग गया था, लेकिन आज मैं आपका पूरा उधार चुकाने आया हूँ क्योंकि मैंने उस दिन के बाद बहुत मेहनत की, जिसके बाद मैं एक लॉयर से जज बना और अब मैं एक बहुत अच्छा बिजनेसमैन भी हूँ। किम को इतने सालों बाद देख मिस हैना की आंखें भर आती हैं। मिस हैना किम से एक भी रुपए नहीं लेती और कहती है कि मुझे तुम पर फख्र है। मिस हैना की बात सुन किम मिस हैना को गले लगा लेता है। आगे हम देख पाते हैं कि किम का बिजनेस बहुत अच्छा चलने लगा था और किम हैरी को हमेशा लंच के लिए मिस हैना के रेस्टोरेंट में ही लेकर आता था, जो कि हैरी को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था क्योंकि हैरी हमेशा फैंसी होटल की डिमांड करता था। ऐसे ही करते करते किम के बिजनेस को आठ से नौ महीने बीत जाते हैं, इसलिए हैरी किम से एक लेडी स्टाफ को टी सर्विंग के लिए अपॉइंट करने को कहता है। इसके बाद हम इनके ऑफिस में एक न्यू लेडी स्टाफ नैन्सी को देख पाती हैं। साथ ही में किम अपने ऑफिस को अच्छे से स्टैब्लिश भी कर लेता है। ऐसे ही एक रात किम टीवी प्रोग्राम देखते हुए हंस रहा था कि तभी किम की वाइफ लीसा बताती है कि हमारी पड़ोसन जूलिया को बहुत सारे टैक्स का बिल आया है, इसलिए जूलिया को आपकी हेल्प चाहिए। आगे जूलिया की फाइल देख किम जूलिया को टैक्स कैसे कम किया जा सकता है इसकी कुछ टिप्स देता है, जिसे सुन जूलिया खुशी से यहाँ से निकल जाती है। इसके बाद नेक्स्ट डे ही किम हैरी को बताता है कि रियल एस्टेट के साथ साथ हम टैक्स कंसल्टेंट का भी काम कर सकते हैं। हैरी कहता है लेकिन इसके लिए तो अकाउंट्स की नॉलेज भी होना ज़रूरी है। तो किम कहता है जब मैं एडवोकेट की पढ़ाई कर रहा था तब मैंने अकाउंट्स की भी बुक पढ़ी थी, इसलिए मुझे टैक्स के बारे में सारी जानकारी है। किम की इस बात को सुन हैरी बहुत खुश होता है। तभी इन लोगों को बाहर से बहुत तेज़ आवाज़ आने लगती है। हम देख पाते हैं कि किम के बिजनेस के कारण सारे कस्टमर्स किम के पास ही आ रहे थे, जिस कारण बाकी बिजनेसमैन का बिजनेस ठप हो गया था, इसलिए ये लोग यहाँ पर किम के खिलाफ स्ट्राइक करने आए थे। किम नीचे जाकर इनसे निपटने की सोचता है, लेकिन नीचे आते ही किम देखता है कि बहुत सारा धुआं नीचे फैला हुआ था। तभी किम के पास एक मास्क पहना हुआ आदमी किम की तरफ बढ़ने लगता है और ये सीन यहीं खत्म होता है। दोस्तों, असल में ये जिस समय की कहानी है उस समय बहुत से कम्युनिस्ट स्ट्राइक कोरिया में हो रहे थे। इसी रीजन से जो भी इंसान मोर्चा करता हुआ दिखता था उन्हें पुलिस पीटने लग जाती थी। दोस्तों, कम्युनिस्ट के कारण देश में गृह युद्ध भी होने के चांसेस बढ़ सकते हैं, इसीलिए लोगों को मारा जा रहा था। खैर, अब कहानी थोड़ी आगे बढ़ते हुए पुलिस डिपार्टमेंट की मेडल सेरेमनी की ओर शिफ्ट होती है। इस जगह मिस्टर पार्क नाम के एक ऑफिसर को उनके काम के लिए सम्मानित किया जाता है और मेडल से उनकी बहादुरी को नवाजा जाता है। आगे सेरेमनी के बाद high ranking officers mister Park को बुसान आकर काम करने का ऑफर देते हैं, क्योंकि बुसान में ग्वांगजू इंसिडेंट्स के कुछ हिंट्स मिल रहे थे।
दोस्तों, ग्वांगजू इंसिडेंट्स में एक mass protest South Korea government के खिलाफ स्टूडेंट्स ने किया था और सरकार के हिसाब से ये एक कम्युनिस्ट प्रोटेस्ट था। खैर, मिस्टर पार्क इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेती हैं। दूसरी तरफ हम मिस हैना के रेस्टोरेंट में शानू और उसके दोस्तों को देख पाती हैं, जो कि ग्रुप स्टडी करके इस जगह से निकल रहे थे। शानू के दोस्तों के जाने के बाद इस जगह किम अपने पुराने दोस्तों के साथ आता है। इसके कुछ देर बाद हम इन लोगों को पार्टी करता हुआ देख पाते हैं। किम अपने सारे दोस्तों के साथ मिलकर पैसे कमाने को लेकर ही बात कर रहा था, लेकिन किम की बात में शिरानो को बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए शिरानो टीवी खोलकर देखने लगता है। टीवी में बताया जा रहा था कि कई स्टूडेंट बुसान में स्ट्राइक करने वाले हैं। किम इस न्यूज़ को देखते हुए कहता है, ये सारे बच्चे पढ़ने की बजाय ऐसे धरने में बैठकर बस अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। इधर शिरानो, जो कि एक न्यूज़ रिपोर्टर था, वो किम की बातों से सहमत नहीं होता। किम कहता है, इन बच्चों का धरना ऐसा है मानो कुछ बूढ़ी औरतों की चुगली, जो कि बेफालतू है। शिरानो कहता है, तुम्हें पैसे बनाने से फुर्सत हो तब तो पता चले कि ये बच्चे धरना क्यों दे रहे हैं। ऐसा कहकर शिरानो यहाँ से जाने लगता है, लेकिन शिरानो की बातों से किम के ईगो को हर्ट होता है, जिस कारण इन दोनों में हाथापाई हो जाती है। फिर हम कुछ देर बाद मिस हैना को किम के ऊपर दवाई लगाता हुआ देख पाते हैं। इधर किम के सारे दोस्त अब तक जा चुके थे। मिस हैना जब गेट लगाने जाती है तब किम शानू से धरने के बारे में पूछता है, तो शानू बताता है कि ये धरना करप्ट सिस्टम और एजुकेशन के लिए किया जा रहा है, साथ ही में कई सारे स्टूडेंट्स के साथ अब्यूज भी हो रहा है, जिस पर सरकार कुछ नहीं कर रही। इस बात को सुन किम कहता है, ये सब बकवास है। ऐसा कहते हुए किम शानू को आज की भी तोड़फोड़ और खाने के पैसे देते हुए कहता है, पैसा ही सारी मुसीबत का हल है। तभी मिस हैना, जिसने कि किम की बात सुन ली थी, वो किम के बिहेवियर को देखते हुए किम को धक्के मारकर यहाँ से निकाल देती है। नेक्स्ट डे हम ऑफिसर पार्क को ऑफिसर शिन से बुसान में मिलते हुए देख पाते हैं। इधर शिन पार्क को एक लिस्ट देते हुए कहता है, ये लिस्ट उन जगहों की है जहां पर ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि कम्युनिस्ट पार्टी की मीटिंग होने वाली है, लेकिन ये खबर अभी पक्की नहीं है, पर तुम उन लोगों को पकड़कर अपने तरीके से सच्चाई का पता लगा सकते हो और गवर्नमेंट्स के ऑर्डर तो तुम जानते ही होगे, हमें किसी भी हालत में इस जगह का माहौल बिगड़ने नहीं देना है। शिन के ऐसा कहते ही एक मेडिकल ऑफिसर हारू पार्क के पास आता है। पार्क हारू से कहता है, तुम्हें कुछ दिन यहाँ पे बगैर यूनिफॉर्म के रहना होगा। हारू पूछता है, आखिर मुझे इस जगह रहकर किन लोगों को मेडिकल ट्रीटमेंट देना है? पार्क कहता है, तुम्हें बहुत जल्द पता लग जाएगा। आगे हम उसी रात को शानू को एक लाइब्रेरी में कुछ लोगों के साथ पढ़ाई करता हुआ देख पाते हैं कि तभी पुलिस ऑफिसर्स और इंस्पेक्टर पार्क इस जगह में रेड मारकर शानू को अरेस्ट कर लेते हैं। दूसरी तरफ मिस हैना शानू की ही राह देख रही थी।
कहानी थोड़े दिन आगे बढ़ती है और यहाँ हम शानू को बहुत ही जख्मी हालत में देख पाते हैं। इस जगह हारू शानू को मेडिसिन देने आता है। फिर एक महीने बाद कहानी शिफ्ट होती है मिस्टर ली के ऑफिस की ओर। यहाँ पर मिस्टर ली को कम्युनिस्ट की रेड का पता चलता है। तभी ऑफिस में ली से मिलने किम आता है। किम मिस्टर ली को बताता है कि अब मैं एक लॉ फर्म खोलने वाला हूँ, जिसमें मैं चाहता हूँ कि आप मेरा साथ दें, क्योंकि मेरे अकेले उस फर्म में रहने से कोई एडवोकेट नहीं आएगा, लेकिन अगर आप रहेंगे तो लोग ज़रूर आएंगे। मिस्टर ली कहते हैं, इसमें मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता क्योंकि कुछ दिनों में ही मेरा लाइसेंस सस्पेंड होने वाला है, जिसे मैं रिन्यू कराने की नहीं सोच रहा हूँ। तो इस बात को सुन किम यहाँ से चला जाता है। आगे किम के ऑफिस में एक बहुत बड़े कंस्ट्रक्शन के मालिक मिस्टर फांग टैक्स डिडक्शन के लिए किम को कंसल्टेंट बनाने का ऑफर लेकर आते हैं, जिसे किम एक्सेप्ट कर लेता है। मिस्टर फांग के जाने के बाद हैरी किम को बधाई देता है, लेकिन किम यहाँ खुश नहीं था क्योंकि किम को शानू के गुम होने की खबर मिल चुकी थी। इधर किम हैरी से शानू से रिलेटेड कोई खबर ढूंढने को कहता है। फिर दो दिन बाद जब किम समंदर के पास अपनी बोट को पार्क कर रहा होता है, तब मिस्टर ली, जिनका लाइसेंस अब तक सस्पेंड हो चुका था, वो किम के लिए एक केस लाती हैं। ये केस नेशनल सिक्योरिटी लॉ से रिलेटेड था, लेकिन किम इस केस को लेने से मना कर देता है क्योंकि किम का बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा था। दूसरी तरफ हैरी को पता चलता है कि मिस हैना के बेटे शानू को कम्युनिस्ट के केस में दो महीने पहले अरेस्ट कर लिया गया है और ये एक नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, जिस कारण हैरी का दोस्त हैरी को इस केस से दूर रहने का सुझाव देता है। तो अपने दोस्त की बात मानकर हैरी डिसाइड करता है कि वो किम को शानू के बारे में नहीं बताएगा। लेकिन दो दिन बाद ही किम के ऑफिस के बाहर मिस हैना किम से मिलने आती है। ऑफिस में मिस हैना बताती है कि कल रात ही मुझे ये ऑफिशियल लेटर आया है जिसमें लिखा है कि मेरा बेटा कम्युनिस्ट है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, वो तो बस लाइब्रेरी पढ़ने गया था। साथ ही में पुलिस वाले मुझे मेरे बेटे शानू से मिलने नहीं दे रहे, इसलिए मिस हैना किम से मदद लेने आई है। तभी हैरी भी ऑफिस में आकर कहता है, हमारी मिस फांग के साथ आधे घंटे में ही मीटिंग होने वाली है, जिसके लिए मिस्टर फांग ने हमें गाड़ी भिजवाई है। इस बात को सुन मिस हैना किम से गिड़गिड़ाते हुए कहती है, मेरे बच्चे को बचा लो, मैं जिंदगी भर आपकी गुलामी करूंगी, मुझे मेरे बेटे से मिलवा दो। लेकिन किम मिस हैना को ऐसे ही छोड़कर मिस्टर फांग की मीटिंग को अटेंड करने निकल जाता है। मीटिंग में पहुंचकर हैरी किम को बताता है कि शानू एक कम्युनिस्ट केस में फंसा हुआ है, जिसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हमने कुछ किया तो हमारी जान को भी खतरा हो सकता है और इस केस से लड़ना मतलब कि सरकार को चुनौती देने जैसा है। हैरी की इस बात को सुन किम को बहुत गुस्सा आता है। फिर मीटिंग के बाद किम मिस हैना के घर के एड्रेस में पहुंचकर मिस हैना के आने का इंतजार करने लगता है। इंतजार करते करते रात हो जाती है, जिस कारण किम बाहर ही सो जाता है। तभी आधी रात को मिस हैना जो कि अपने बेटे के लिए ही भटक रही थी, वो किम को देख मानो खुशी के मारे रोने लगती है। फिर नेक्स्ट डे ही किम जेल में अपने लॉ के सेशन को बताकर शानू से मिलने की परमिशन ले लेता है, जिसके बाद हम मिस हैना और किम को विजिटिंग रूम में देख पाते हैं। इधर जब शानू को लाया जाता है तब किम नोटिस करता है कि शानू सही से चल भी नहीं पा रहा था और बस पागलों की तरह एक ही बात दोहराए जा रहा था कि मैं एक कम्युनिस्ट हूँ, मैं एक कम्युनिस्ट हूँ। अपने बेटे की ऐसी हालत देख मिस हैना अपने बेटे का नाम पुकारती है। अपनी माँ को जेल में देख शानू रोते हुए बताता है, मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन ये लोग मुझे कुत्ते की तरह मार रहे हैं। यहाँ पर शानू अपनी माँ के सामने बहुत रोता है। मिस हैना नोटिस करती है कि शानू के पूरे शरीर में बहुत से घाव के निशान थे। किम इन घाव को देख बहुत शॉक्ड होता है। इधर मिस हैना पुलिस ऑफिसर्स का कॉलर पकड़ते हुए कहती है, मेरे बच्चे को किसने मारा है? तभी यहाँ पर बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स आकर शानू को इस जगह से ले जाते हैं। वहीं मिस हैना अपनी बेटी की ऐसी हालत देख बेहोश हो जाती है। आगे किम मिस्टर ली के ऑफिस में जाकर मिस्टर ली से पूछता है, आप जिस केस को मेरे पास लाए थे क्या वो कम्युनिस्ट केस था? किम के ऐसा कहते ही ये सीन यहीं कट होता है, जिसके बाद हम किम को अपने घर में लॉ से रिलेटेड बहुत सारी बुक्स को स्टडी करता देख पाते हैं। पूरी रात जगने के बाद किम नेक्स्ट डे ही सुबह सुबह पाँच बजे पहुंचकर उनसे कहता है, मैं इस केस को लड़ूंगा क्योंकि मुझे पता है कि शानू और बाकी जितने भी बच्चों को कम्युनिस्ट बताकर पकड़ा गया है वह सब निर्दोष हैं। मिस्टर ली बताते हैं, इस केस को लेने से तुम्हारे ऊपर आम जनता का गुस्सा टूट सकता है। तो किम इस परेशानी को झेलने के लिए भी तैयार हो जाता है, जिसके बाद हम कोर्ट में किम को जाता देखते हैं। कोर्ट के अंदर ही किम को अपना दोस्त कम दुश्मन शिरानो मिलता है। यहाँ किम शिरानो से कहता है कि मैं ही कम्युनिस्ट केस को लड़ रहा हूँ, लेकिन शिरानो ये कहकर चला जाता है कि क्या ये तुम्हारी पैसे कमाने की कोई नई चाल है। इसे सुन किम को बहुत बुरा लगता है, लेकिन किम को पता था कि जिस हिसाब से उसने शिरानो को ट्रीट किया था, एक ना एक दिन ऐसा किम के साथ होना ही था। खैर किम अपने सीनियर लॉयर जो कि इस केस में किम का साथ देंगे और अपने अपोनेंट राकू युगी से मिलता है। आगे ये सारे लॉयर्स इस केस के जज कामुरा से मिलते हैं। जज इन लॉयर को बताता है कि ये केस एक हाई प्रोफाइल केस है, जिस कारण मीडिया बहुत ही नाजुकता से इस केस को देखेगी, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग कुछ भी ऐसा कोर्ट में ना बोलें जो कि देश को हानि पहुंचाने का कारण बने। आगे हम कोर्ट रूम के अंदर उन स्टूडेंट्स को देख पाते हैं जिन्हें कम्युनिस्ट बताकर पुलिस ने अरेस्ट किया था। इन स्टूडेंट्स के आते ही किम कोर्ट से रिक्वेस्ट करता है कि इन बच्चों की हथकड़ियां खोल दी जाएं, क्योंकि गुनहगार साबित होने से पहले सारे सस्पेक्ट्स बेगुनाह होते हैं। तो जज इसकी अनुमति दे देता है, जिसके बाद केस की हियरिंग शुरू होती है। इधर अपोनेंट लॉयर राकू युकी सबको बताता है कि ये सारे बच्चे कम्युनिस्ट हैं और मिलकर एक इलीगल गैदरिंग लाइब्रेरी में कर रहे थे, जहां इन सब स्टूडेंट्स को बच्चों को इनकरेज करते हुए देखा गया था।
और इसका बयान इन लोगों ने खुद इन पेपर्स में लिखित रूप में दिया है। जज इन लिखित बयानों को देख शानू से पूछता है, क्या तुमने ये बयान खुद लिखा है? तो शानू किम की तरफ देखने लगता है। तब किम खड़ा होकर कुछ बोलने का ट्राई करता है, लेकिन जज किम से शांति से बैठने को कहता है। आगे शानू की तरफ जज देखते हुए कहता है, सिर्फ हाँ या ना में जवाब दो। तो शानू हाँ में जवाब देता है। कुछ देर बाद कोर्ट के बाहर आकर सीनियर मार्क किम को डांटते हुए कहता है, ये एक नेशनल सिक्योरिटी केस है, तुम्हें भी बोलने का टाइम मिलेगा तो ज्यादा उछलो मत। किम बताता है, उन बच्चों को टॉर्चर करके वो सब लिखवाया गया है। मार्क कहता है, मैं यहाँ तुम्हें लॉ सिखाने नहीं बैठने वाला। आगे रात में किम हैरी को बता देता है कि मैंने ऑलरेडी शानू की फर्स्ट हियरिंग अटेंड कर ली है और अब मैं इस केस को लड़ने वाला हूँ। हैरी इधर किम को बहुत समझाता है कि इस केस को मत लड़ो, लेकिन किम हैरी की एक नहीं सुनता। फिर नेक्स्ट डे वापस से इस केस की हियरिंग शुरू होती है और यहाँ राकू युकी इस बार कटघरे में अपने साथ रोनाल्ड, जो कि domestic and foreigner police institute से थे, उन्हें लेकर आया था। रोनाल्ड बताते हैं कि जो बुक्स इन स्टूडेंट्स के पास मिली थी उन बुक्स को ई एच कार द्वारा लिखा गया था और उन बुक्स में कम्युनिस्ट हिस्ट्री के बारे में बताया गया है। राकू युकी रोनाल्ड की बात सुनकर कहता है, योर ऑनर, इस बात से साफ जाहिर होता है कि इन बच्चों की मीटिंग कम्युनिस्ट को लेकर की गई थी, इसलिए ये लोग कम्युनिस्ट हिस्ट्री पढ़ रहे थे। ऐसा कहकर राकू युकी अपनी जगह पे बैठ जाता है। तभी अपना तर्क देने के लिए मार्क उठने वाला होता है, लेकिन किम मार्क के उठने से पहले ही खड़ा होकर अपनी बात कहना शुरू कर देता है। किम कहता है कि मिस्टर ई एच कार एक ब्रिटिश डिप्लोमेट थे जिन्होंने वॉर के दौरान साउथ कोरिया का साथ दिया था। वो एक ब्रिटिश एम्बेसडर थे, ना कि कोई कम्युनिस्ट। तो उनकी लिखी हुई बुक कम्युनिस्ट को बढ़ावा कैसे दे सकती है? वहीं रही बात इस बुक की, तो ये बुक इसलिए किसी भी कोरियन बुक स्टोर में अवेलेबल है। साथ में इस बुक को पढ़ने और कम्युनिस्ट हिस्ट्री को जानने के लिए कोरियन एजुकेशन सिस्टम भी सपोर्ट करती है। अगर ये बुक कम्युनिस्ट को बढ़ावा देती तो इस बुक को लीगली कोरिया में बेचा नहीं जाता। किम आगे कहता है, ये केस बेबुनियाद है और ये सारे स्टूडेंट्स बस हिस्ट्री रिलेटेड बुक पढ़ रहे थे, ना कि कम्युनिज्म को फैला रहे थे। आगे हम कोर्ट के बाहर किम को शानू के साथ बैठा देख पाते हैं। यहाँ पर किम शानू को मोटिवेट करते हुए कहता है, तुम्हें मैं बेगुनाह साबित करके रहूंगा, लेकिन मुझे इसके लिए जानना होगा कि तुम्हें कहाँ कैद करके रखा गया था। तो शानू कहता है, मुझे लोकेशन तो नहीं पता, लेकिन उस जगह में शिप की आवाजें आया करती थी। तो अब किम शानू की बताई जगह को ढूंढने लगता है और खुशकिस्मती से किम को वो जगह मिल भी जाती है। दोस्तों, ये वही जगह थी जहां हमने पार्क, शिन और हारू को मिलते हुए देखा था, लेकिन अब इस जगह पर कोई मौजूद नहीं था। खैर, किम को यहाँ एक लोहे की रॉड मिलती है। तभी किम को विजन आता है जिसमें वो देख पाता है कि यहाँ पर शानू को बहुत बुरी तरह से मारा गया था और साथ ही जबरदस्ती करके शानू के दिमाग में ऐसा भरवाया जा रहा था कि शानू एक कम्युनिस्ट है, लेकिन शानू इसके लिए राजी नहीं हो रहा था, जिस कारण शानू पर बहुत टॉर्चर किए गए। तभी प्रेजेंट में किम पर ऑफिसर पार्क, जो कि इस जगह पर आ गया था, वो हमला कर देता है और किम से कहता है कि इस केस से दूर रहो वरना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
लेकिन नेक्स्ट डे हम देख पाते हैं कि किम वापस से कोर्ट में होता है। आज किम शानू को कटघरे में लेकर आया था। किम सबको बताता है कि दो महीने के टॉर्चर में शानू का दस किलो वज़न कम हुआ है। साथ ही में शानू की बॉडी में कई ऐसे मार्क्स हैं जिसे देखने पर साफ़ झलक रहा है कि शानू को टॉर्चर किया गया है। तभी शानू बताता है कि मुझे जिन्होंने टॉर्चर किया था, वह लोग मुझे बस ज़िंदा रहने भर के लिए ही खाना देते थे और जो औज़ार इनके हाथ लगता था, उसी से मुझे मारना शुरू कर देते थे। हम फ्लैशबैक में देख पाते हैं कि पार्क के ऑफिसर शानू के फेस पर कपड़ा रखकर शानू के मुँह पर खौलते हुए नूडल्स का सूप डाल देते हैं, जिस कारण शानू दर्द से बहुत चिल्लाता है। शानू कोर्ट में आगे बताता है कि एक बार केन नाम के स्टूडेंट को मेरे साथ बिठाकर पार्क ने एक नकली स्क्रिप्ट पढ़ने को बोला था, जो कि हमारी मीटिंग कैसे हुई और हमने किस तरह से कम्युनिस्ट फैलाने का प्लान किया था, उस पर बेस था, लेकिन ये स्क्रिप्ट नकली थी। इस नकली स्क्रिप्ट को पढ़ते टाइम केन मेरे सामने बहुत रोया था। हम कोर्ट में देख पाते हैं कि कैन और बाकी बच्चे अपने ऊपर हुए टॉर्चर को याद करके बहुत रोते हैं। शानू के इस बयान को सुन किम कोर्ट से पार्क को कटघरे में आने की रिक्वेस्ट करता है। यहाँ जैसे ही इन बच्चों के पेरेंट्स को पता चलता है कि पार्क ने इन बच्चों को बहुत बुरी तरह से टॉर्चर किया था, ये बात सुनते ही सारे लोग पार्क को मारने के लिए खड़े हो जाते हैं। लेकिन पुलिस इन लोगों को यहाँ से निकाल देती है, जिसके बाद कोर्ट रूम में बस लॉयर, जज, पार्क और रिपोर्टर शिरानो ही बचे थे। तभी पार्क जज से कहता है, नेक्स्ट हियरिंग में मैं बयान देने को तैयार हूँ। फिर रात में हम किम को मिस्टर फांग से मिलता हुआ देख पाते हैं। यहाँ पर फांग किम को इस केस को छोड़ने का सुझाव देता है, नहीं तो फांग अपनी डील किम से कैंसिल कर लेगा। लेकिन किम पीछे हटने को राजी नहीं होता और इसलिए किम फांग की डील को ठुकरा कर अपने ऑफ़िस आ जाता है। ऑफ़िस के अंदर हैरी किम से कहता है, तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी और इसके लिए तुम बहुत पछताओगे। इसके बाद नेक्स्ट डे जब किम कोर्ट में जाता है, तब बहुत सारी पब्लिक किम के ऊपर अंडे फेंकने लग जाती है, जो कि साफ़ साफ़ पब्लिक के गुस्से को दर्शा रहा था। आगे हम किम को बाथरूम में देख पाते हैं। यहाँ पर किम अपने शर्ट को साफ़ कर रहा था कि तभी शिरानो किम को अपना कोट और शर्ट दे देता है, क्योंकि किम की शर्ट से दाग नहीं निकल रहे थे। इस सीन से हम समझ पाते हैं कि शिरानो अब किम की सपोर्ट में था। नेक्स्ट सीन में जब किम कोर्ट रूम की तरफ़ जा रहा होता है, तब उसे पता चलता है कि अंदर किसी भी स्टूडेंट्स के पेरेंट्स को कल के हादसे के कारण जाने की अनुमति नहीं है, इसलिए किम अकेले ही अंदर जाता है। इस बार कटघरे में पार्क बैठा हुआ था। पार्क सबके सामने शपथ लेता है कि वो जो कुछ भी बोलेगा सच बोलेगा। किम पार्क से पूछता है, क्या आपने कानून के दायरे में रहकर इन बच्चों को अरेस्ट किया था? तो पार्क हाँ में जवाब देता है, जिस पर किम बताता है, लेकिन अरेस्ट वारंट तो सारे सस्पेक्ट्स के घरों में दो महीने बाद पहुँचे थे। पार्क कहता है, ऐसे केसेस में हमें पहले एक्शन लेने को बोला जाता है, जिसके कुछ दिनों बाद ही अरेस्ट वारंट भेजे जाते हैं, क्योंकि इस तरह के केसेस में क्रिमिनल कोई भी सबूत नहीं छोड़ते और यही नेशनल सिक्योरिटी लॉ है। किम कहता है, कुछ बच्चे बस हिस्ट्री पढ़ रहे थे और हिस्ट्री रीडिंग के इस मुद्दे ने नेशनल सिक्योरिटी लॉ का उल्लंघन कैसे किया?
ऐसा कहकर किम पार्क को नेशनल सिक्योरिटी लॉ के पहले पन्नों में लिखा सेक्शन वर्ड टू वर्ड सुनाता है। आगे किम पार्क से पूछता है, क्या आपने इन बच्चों को टॉर्चर किया था? तो पार्क यहाँ झूठ बोलते हुए साफ मुकर जाता है। तभी किम पार्क पर चिल्ला पड़ता है और यहाँ पार्क भी गुस्से में किम पर चिल्लाने लगता है और इसी रीजन से जज कहता है कोर्ट की नेक्स्ट हियरिंग दो दिन बाद होगी, जो कि आखिरी हियरिंग होने वाली है। जज और बाकी लोगों के जाते ही किम का सीनियर किम से कहता है, तुम चाहते तो इन बच्चों की सजा कम करा सकते थे, लेकिन अब हम अपोनेंट से नेगोशिएशन भी नहीं कर सकते क्योंकि तुमने पूरे केस को तबाह कर दिया। इतना कहकर सीनियर यहाँ से चला जाता है। जिसके बाद जब किम अपने ऑफिस में आता है तब हैरी से किम को पता चलता है कि कई लोग किम के ऑफिस में घुस आए थे और इनका ऑफिस तबाह करके चले गए। यहाँ से निकलकर किम अपने घर वापस आता है और घर पे किम को अपनी वाइफ लीसा से पता चलता है कि कुछ लोगों ने कॉल करके लीसा और उनके बच्चों को मारने की धमकी दी है। आगे नेक्स्ट डे जब किम अपने ऑफिस में अकेला था तब वो नोटिस करता है कि एक आदमी किम को मारने के लिए ऑफिस के बाहर खड़ा था कि तभी रूम में एक डिलीवरी बॉय किम को खाने की डिलीवरी देने आता है। किम डिलीवरी बॉय से कहता है, मैंने तो आज कुछ ऑर्डर नहीं किया। डिलीवरी बॉय कहता है, मुझे इस डिलीवरी के साथ साथ एक लेटर भी आपको देने का ऑर्डर मिला था। इस लेटर को पढ़ किम कुछ सोचते हुए डिलीवरी बॉय से पूछता है, क्या तुमने खाना खाया? जिसके बाद हम किम को डिलीवरी बॉय की ड्रेस में यहाँ से निकलते हुए देख पाते हैं। किम चर्च में जाकर ऑफिसर हारू से मिलता है। असल में हारू ने ही किम के लिए वो लेटर भिजवाया था। हारू से मिलने के बाद किम मिस्टर ली और शिरानो के साथ होता है। किम यहाँ बताता है कि हारू की हियरिंग के दौरान हमें इंटरनेशनल रिपोर्टर्स की जरूरत होगी, क्योंकि हारू की गवाही देने से हारू को जान का खतरा हो सकता है। तो यहाँ शिरानो इंटरनेशनल रिपोर्टर का इंतजाम करने के लिए मान जाता है। आगे नेक्स्ट डे जज जब कोर्ट की हियरिंग के लिए अपने घर से निकल रहे होते हैं तभी किम जज को रास्ते में रोककर कहता है, मेरे हाथ एक विटनेस लगा है जिसके बयान को सुनना बहुत जरूरी है। पहले तो जज इस विटनेस को लाने के लिए मना कर देता है, लेकिन किम कहता है, अगर आपने ऐसा नहीं किया तो मैं एक कॉन्फ्रेंस मीटिंग रखूंगा जिसमें कि मैं सबको बता दूंगा कि आप एक करप्ट जज हो और आपने एक विटनेस को गवाही देने के लिए खारिज कर दिया था। तो यहाँ जज किम की बात मान जाता है। जिसके बाद हम किम को कोर्ट रूम में देख पाते हैं और यहाँ इस बार बहुत से इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्टर भी मौजूद थे। आगे कटघरे में ऑफिसर हारू को बुलाया जाता है, जिसके लिए राकू योगी नहीं मानता, लेकिन यहाँ पर जज कहता है, मैंने इसकी अनुमति दी है तो तुम ज्यादा उछलो मत। कटघरे में ऑफिसर हारू बताते हैं कि दो महीने पहले जब मैंने छुट्टी के लिए अपनी रिक्वेस्ट डाली थी तब मेरी छुट्टियों को खारिज करके मिस्टर पार्क ने मुझे इन बच्चों की ट्रीटमेंट के लिए बुलाया था। मिस्टर पार्क इन बच्चों को लोहे से पीटा करते थे, शॉक ट्रीटमेंट दिया करते थे। कई दिनों तक इन बच्चों को खाना या फिर सोने नहीं दिया जाता था। हर उन चीजों से इन बच्चों को मारा गया था जो कि इलीगल है। हारू के इस बयान से साबित हो जाता है कि पार्क गुनहगार है, लेकिन तभी पार्क की टीम के ही एक हेड ऑफिसर आकर कोर्ट में कहते हैं कि जब इन बच्चों को पकड़ा गया था तब हारू छुट्टी में था और हारू की किसी भी लीव रिक्वेस्ट को खारिज नहीं किया गया था, यानी कि हारू इधर झूठी गवाही दे रहा है। हेड ऑफिसर की इस बात को सुन हारू कहता है, आप झूठ बोल रहे हैं, मेरी छुट्टी को खारिज करके मिस्टर पार्क ने मुझे इन बच्चों की ट्रीटमेंट के लिए बुलाया था। हारू की इस बात को अनदेखा कर ऑफिसर्स आकर हारू को यहाँ से ले जाते हैं, जिससे किम समझ जाता है कि हारू को फंसाने के लिए ये सब पार्क ने किया है ताकि हारू की गवाही झूठी साबित हो और किम इस केस को हार जाए। इतना दिखाते ही इस केस की लास्ट हियरिंग भी यहीं खत्म होती है। नेक्स्ट सीन में हम किम को मिस हैना के रेस्टोरेंट में खाना खाते देख पाते हैं। इधर मिस हैना को किम से कोई शिकवा नहीं था क्योंकि किम ने बहुत ही बहादुरी से अपनी पूरी कोशिश की थी। तभी हैरी मिस्टर ली और सीनियर ऑफिसर्स के साथ मिस हैना के रेस्टोरेंट में आता है। मिस्टर ली किम को बताते हैं कि शानू को तीन साल की सजा मिली है। इसे सुन किम कोई भी एक्सप्रेशन नहीं देता, जिसके कुछ दिनों बाद हम किम को खुद लोगों के साथ मिलकर करप्ट सिस्टम के खिलाफ मोर्चा निकालते हुए देख पाती हैं और इसी कारण से किम को जेल भी हो जाती है, जिसके बाद किम के केस की भी कोर्ट में हियरिंग होती है। इस बार किम का केस मिस्टर ली लड़ने आए थे। इधर मिस्टर ली जज को एक लिस्ट देते हुए कहते हैं, इन लिस्ट में उन लॉयर्स के नाम हैं जो कि किम को सपोर्ट करने के लिए आज मौजूद है। मूवी की एंडिंग में बताया जाता है कि उस दिन कोर्ट में बुसान शहर के 142 लॉयर्स में से 99 लॉयर्स किम के सपोर्ट में मौजूद थे और इतना बताते ही ये मूवी खत्म होती है। तो होप है कि आपको ये मूवी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही एक और मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।